हेलो फ्रेंट्स वेलकॉम टू सोलर ग्यान अरे नीव चैनल जुलाई 2022 रिनुवल नर्जी के फिल्म में क्या अपडेट रहा उसके बारे में डिसकस करेंगे और जैसा कि मेरे पहले वीडियो की तरह मैं न्यूज को दो पार्ट में बनाता हूँ जो फर्स्ट पार्ट है बैस इस पर्टिक्लर मंथ में कितने टेंडर से निकले किया उनका स्टेटर स्रा कितने प्रोजेट्स कमिशन हुए और क्या उनका जनरेशन रहा उसके बारे में डिसक्रस करता हूँ तो आए फर्स पार्ट के पारे में बारे में जो की गुश्ट पॉलिसी इंवेश्मेंट और गुश्ट अन सर्विस ट्स जेश्ट एंट इंच्ट झूलर वाटर एंटर श्रा प्रोजेटर इंप्रशन और श्राइंट इंप्राइट्स प्रष्ट पर्स फ्राइंट प्रश्ट कर दिया इंगिस्ट खूल्कॉ अटाटा बेस्ट वेश्ट अनर्जी इसल से टप्प 1.8 सोलर सेल एंड मॉडूल मेनिफेक्टरिंग प्लांट जो वेप सेल है अले इसका सोलर सेल मेनिफेक्टरिंग प्लांट था कोर्काता में अब इस कंपनी ने अथारों सो मेगावाट का सोलर सेल और मॉडूल दोनों केपसिटी लगाएगा नेच्ट है NTPC commissioned the last phase of 20 MW out of 100 MW Ramagundam floating solar power projects, it is the largest floating solar PV plants in India, अभी आप लोग ने देखा होगा कि बहुत इसमें new जा रही थी और आभी रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर स्री मोदी जी ने इसका उधगाटन भी किया है, कि टोटल जो capacity Ramagundam की 100 MW हो गया है, और आलडी 80 MW पहले ही कमिसेंट हो गया था, यह लाश्ट पार्ट था 20 MW का, अब इसकी टोटल कैपसिटी जो floating की जो Ramagundam है, वहाँ पर 100 MW हो गया है, और यह अब तक का इंडिया के सबसे बड़ा floating solar power projects है, अनेस्ट है, जेस डवली स्टील जो है, तेन थाउजेंड करोन इन्वेस्ट करेगा, और इसके हिसाब से 958 MW का Renewal Energy Capacity भी लगाएगा, और आपको यह भी करते हूं कि जेस डवली जो है, रिन्वेस्ट कर चुका है, और सोलर और विंड कैपसिटी दोनों लगा रहा है, अगर हम लोग बात करते हैं, नेश्ट जो है, अगर हम लोग बात करते हैं, डिसकॉम कि इतना RE generators का due रखा हुआ है, तो Ministry of Power एक data update करता है, जो प्राप्ति पोर्टल के नाम से famous है, तो जो प्राप्ति पोर्टल के अगर data का हम लोग consider करते हैं, उसे साब से 20,000 करोन के आसपास जो है, रिन्वेस्ट का due है, डिसकॉम के ऊपर, और यह जो डेटा है, basically end of June 2022 है, और य यह basically May 2022 वाले figure से 2% कम है, slightly बहुत कम है, next है, NTPC Renewal Energy Limited, यह basically NTPC के 100% subsidiary company है, जो की Renewal Energy के लिए बनाई गई है, इसने MOU sign किया है राजस्थान गवर्वर्मेंट से, और इसके हिसाब से 10,000 मेगवाट का solar park, जो है, अल्टा मेगा रिन्वेस्थान में डेवलप करेगा, NTPC Next है, Delhi Airport, जो है basically, इंडिया का first airport हो गया है, जो की Total Renewal Energy पर रन करता है है, और आज की रिन्वेस्थान में रिन्वेस्थान के बात करते हैं, तो mainly जो इसमें आता है, solar, wind, hydro और bio आता है, तो जो बाइलेंस के अलड़ी Delhi Airport पर आलड़ी solar के capacity लगी हुई है, एक्जेक तो नहीं Next है, NTPC Renewal Energy Limited, NTPC REL, signed a Memorandum of Understanding with National Fertilizers Limited, NFL, to collaborate in the field of Renewal Energy and Green Ammonia, आज की रिट में बात करते हैं, तो government जो है, ग्रीन हाइड्रोजन और ग्रीन अमोनिया पर बहुत फोकस कर रही है, और ग्रीन हाइड्रोजन ग्रीन अमोनिया का में परपस यह है कि जो हम लोग हाइड्रोजन क जो है, जो है, यह जो फर्म है, जो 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 बनाएंगे, इसमें एक तो 90 MW round-the-clock renewal power supply करेगा, जो की phases में देगा, 30 MW जो है, 60 MW phase 2 में, उसके बाद 50 tons per day जो है, ग्रीन अमोनिया को synthesize के जाएगा, captive use के लिए, नेक्ष्ट है, अरना कुलम dairy, set to become nation's first fully solar powered power plant, आप देख सकते हैं कि हर field में, आगर देखा जाए, तो renewable energy का importance भढ़ता जा रहा है, आप इसका जीता जाता एक जामपल यह अरना कुलम dairy जो है, आप देख सकते हैं, इसमे आप देख सकते हैं, इसमें ग्रीन अमोनिया के लिए, और बहुत सारे जो पीएसूज हैं, इस्टेट्स के पीएसूज हो हैं, या सेंट्रल गोर्मेंट के पीएसूज हैं, उनसे एमोई के थूझ जो इस पर्टिक्लर फिल्ड में हैं, उनके लिए पाउर सप्लाई हो या Green Ammonia, Green Hydrogen के बाद इस पर्टिकलर फिल्स में काफी टायब कर रहा है NTPC plans to raise 5,000 करोन by selling a stake in newly created green energy arms It has engaged SBI Capital Markets to advise on the sale process Renew has successfully refinanced its 2024 maturity dollar denominated bonds with amortizing projects debt from the Indian non-bank financial company Becoming the first Indian renewable energy company to do so Next है, एक UBS research firm है, US Best उसने ये estimate किया कि अगर इंडिया को 2070 तक net zero का target अगर achieve करना है तो टोटल जो है 20 trillion dollar का उसको expenditure करना पड़ेगा 20 trillion dollar ये काफी huge amount है, काफी बड़ा amount है क्योंकि आज की date में हम लोग 5 trillion economic की हम लोग बात करते हैं पांच साल में 5 trillion economy हम लोग achieve करने के लिए government बहुँ ज्यादा aggressively काम भी कर रही है उस हिसाफ से अगर हम लोग compare करते हैं तो 20 trillion dollar बहुत ये amount है तो जो research firm है, उसने ये estimate कि अगर इंडियो का target अचिव करने के लिए और ये तर्मिलाडू के तीरुने वेली डिस्टिक में setup किया जाएगा और ये बहुत ये positive step है कोई company जो है proper setup कर रही है और sustainable और साइन सस्टेनेबल और renewable energy के बारे में अगर particular dedicated course और dedicated center रही इस्टेबलिस किया रहा है इती में तो काफी बड़ा achievement है नेक्स्ट एकमे ग्रूप सेल मेकन इंवेस्टमेंट फिप्टी तो थाउजन फोरहंड़ सेवंटी फोरहंड़ सेवंटी फोरहंट इस प्रोजेक्ट इस प्रोजेक्ट उड़ कंप्राइज ए 5 गीगवार्ट सोलर प्रोजेक्ट 1.5 गीगव बावर की जो ट्रेडिंग होती है और देन 90 परसेंट जो है इंडियन एनर्जी एक्चेंज में होती है इंडियन एनर्जी एक्चेंज ट्रेड़ेट 536 मिलियन इनिट्स आफ रिनूवल एनर्जी इन जून 2022 इटी जो 16.5 परसेंट डिक्रीज कंपेर टू प्रिवियस मंथ एक्चेंज ट्रेड़ेट टोटल 8-6-7 मिलियन इनिट्स आफ एनर्जी दूरिंग दिस मंथ जार्खंड गवर्मेंट ने भी जार्खंड सोलर पॉलिशी 2022 इसू किया है जुलाई में और इस पॉलिशी के साब से अगर हमनों बात करें तो 4000 मेगावाट का जो है चैनल बैंकर टॉपस है और यह बहुत सब्सेडि़ेग भी प्रोवाइड कर रही है रूफ टॉप के लिए भी नेस्ट ए जैक्सन ग्रूप यज लाँज इस निव वेंचर जैक्सन ग्रीन के नाम से लांच किया है और जैक्शन ग्रीन जो लांच किया है उसका जो मेन फोक जितनी बड़ी बड़ी कंपनिया इस फिल्ड में आई चुकी है और जो कंपनिया जो बची थी वह भी आ रही है तो जैक्सन उसका एक्जामपल एक अच्छाइना आइड़ेट 6.83 गिगावाट अप सोलर केपसिटी इन मेट 2022 यह एक चुली देने का मेरा परपजी है कि देखिए एक मंत में चाइना कितना इंस्टॉल कर रहा है और हम लोग पूरे छे महिने में या एक साल में भी कभी-कभी इतना एचीव नहीं कर पाते हैं और अगर हम लोग बात करें जन्वाली से में का फाइब मंस में तो फाइब मंस में उसने टोटल 23.71 गीगावाट उसने एड़ किया है चैना ने अक्यले नेश्ट टाटापार हैस्ट वर स्पाइब मर्काने नेश्ट साइब वह फाइव नेशल नेश्ट फाइवेर वह ने कंपनी चैने इन गरीगावाट लिए और यह भी इंक्रीच के इंस क्लिन energy portfolio from 34% to 80% by 2030 नेक्स्ट है तो ज्वाइन इलक्षिटी एंड रेगुलेटरी कमिशन जो यह जो यूटीज है उसके लिए यह बैसिकली ज्वाइन इलक्षिटी रेगुलेटरी कमिशन है जिसमें कि आप जम्मु कस्मीर लद्दाग अंडमान निकोवार यह सब जो होते हैं इनक इसके इसाब से जो टोटल आर्क्षिट किया गया है 21-22 के लिए 21.8% है जो की इंक्रीज होकर के 22.48% 25-26 तक हो जाएगा तो देखा जाए बहुत ज्यादा हीूज गैप तो नहीं है अगर 2021-22 में 21.8% है तो 25-26 में 22.48% तो ज्यादा इंक्रीज नहीं है 25.180% Центral Board of Indirect Access and Customs has रुचिळ पर मिनेदान ठेखरों consulting हैं 26.50% Troll मीज इंक्रीज डेवी कॉचिध था जाल यार्क्षिज कर्द्वर, को ब्राणों है निच।-टIES गारी जॉचिबल डिजे क्षिप दूचिभं ओपतों। 2022 और अभी रेसेंट्ली मिनिस्ट्रिय पावर नेक नोटिफाई किया है एलेक्सिटी प्रोमोशन रिन्वाइनर्जी थू ग्रीन ओपन अक्सिस रूल्स 2022 मैं थोड़ा से यहां अपडेट कर दू कि यह जो ग्रीन ओर एनर्जी ओपन एक्सिस है इसके इसाब से जो अगर इनर्जी ओपन एक्सिस में लेना चाहता है तो पहले मिनमूम ओपन एक्सिस के लिए वन मेगावाट था अब इसको रिडूस करके 100 किलोवाट कर दिया गया है अगर आप इनर्जी ओपन एक्सिस के थ्रू लेना चाहते हैं तो यह काफी यूज बोल सकते हैं इंसेंटीव है रिन्व एनर्जी को प्रमोट करने के लिए नेस्ट है दे सेंट्रल गॉर्मेंट इस कंसिडरिंग दे प्रोपोजल फारी मॉबल अफ इलेक्रोनिक रिवर्स और सेक्रेटरी मिनेश्टी अफनी में रिवर्मेंट प्रोपोजल अभी कंसिडर कर रही है जो विंड के लिए और इसका सबसे बड़ा इड्वांटेज यह रहा कि काफी कम्पेटिटिव इन्वर्मेंट रहा और टैरिफ काफी कम आया लेकिन अगर इंडेस्टी के पॉइ प्रोजेक्ट वाइवल नहीं हो पाता है इसलिए गवर्मेंट इस पर विचार कर रही थी और इस पर साइध कोई कमेटी भी इसमें पॉइंट की थी फाइनली अब यह लग रहा है कि जो विंड के लिए यह जो हट जाएगा जो नॉर्मल प्रोसीजर से जो बीडिंग होती है कि उसमें जैसे बीडर्स अपने बीड समीट करते हैं जो लोवेश्ट होता उसको लॉट कर दिया जाता है उसी प्रोसेस पर होगा इसमें ट्रांस्फरेंट नहीं हो कि आप रिवर्स ऑक्षन आप एक दूसरे के वीड्स देख सकते हैं और आप अपनी बीड्स जो है लो और आप देख सकते हैं कि एंटी पीसी कितना एग्रिसीवली जॉइंट वेंचरे मुट कर रहा है आप इसमें अभी इससे पहले अपनी नीज में पीछे भी देखा होगा आपने कम से कम तीं-चर कंपनियों के साथ उसने जॉइंट वेंचरे मुट किया है अब इसमें पीक पाउर्स अप्लाई फ्रम देखी बैसे कि मैं आपके में अपडेट कर दूं सेकी ने एक टेंडर निकाला था जिसमें यह था कि आप जो जो पीकिंग आवर्स में उसके लिए कोट करना था जो ऑफ पीक आवर्स उसके लिए अलड़ी टैरिफ फिक्स था उसमें इसमें और जो पीक आवर्स उसके लिए उसके लिए उसके लिए उसके लिए कोट करना था तो जो पीक टैरिफ जो निकल किया था 6.85 पर युनिट था और इसमें शेकी का ट्रेडिंग मर्जीन भी साथ पैसा पर युनिट है Next, NHPC Ltd. signed MOU with DVC to explore the formation of a joint venture company to explore setting of hydropower and pump storage projects Next, the Telangana State Electricity Regulatory Commission has approved power usage agreement between Telangana distribution company and NTPC for the purpose of purchase of 1692 MW of solar power from NTPC intern state transmission connected solar power projects under the CPSV scheme program phase 2 Basically, Ministry of New and Renewal Energy Government of India के एक स्कीम है CPSV phase 2 उस स्कीम में उसमें केवल government company ही participate कर सकती है और आप मेरे इस चैनल पर CPSV स्कीम के काफी detail है मैंने सेपरेट इन फैक्ट जो Ministry of New and Renewal Energy के जितनी भी solar schemes है मैंने सपरेटेल में वीडियो बनाई हुआ है तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं CPSV scheme में काफी detail मैंने वीडियो बनाई है Basically, मैं आपको समझाने के लिए बता दूँ कि जो CPSV scheme उसमें के विल government company पार्टिसिपेट कर सकते हैं इसमें टैरिफ फिक्स होता है उस टैरिफ के राइफ करने के लिए आप कितने गए फंट चाहिए उससे बीडिंग करनी पड़ती है और इसमें एक mandatory है कि जो solar panel यूज किये जाएंगे that should be made in India वो domestic manufacturing को promote करने के लिए scheme लाई गई थी इस scheme में जो NTPC 1692 MW जो solar project develop कर रहा है उसके लिए तेलंगाना से LAD commission ने agree कर लिया है The next ministry of power has issued the renewal purchase obligation and energy storage obligation until the financial year 29-30 और इसमें अभी तक जो ministry of power का जो order था जो notification था RPO obligations के लिए वो March 2022 तक कही था इसके बाद यह नया इसने issue किया है ministry of power ने जब कि 2029-30 तक हो गया है इसमें और इसमें एक नया और introduced किया गया that is the energy storage obligation इसमें 1% से increase किया गया है आप next year से 1% हो जाएगा और इसमें 0.5% 0.5% बढ़ता जा रहा है जो कि 29-30 तक 4% तक हो जाएगा उसमें यह बोला गया है कि जो energy storage है उसमें आपको minimum इतना energy store करना पड़ेगा और उसमें जो store करेंगे उसमें minimum 85% renewable energy mainly solar wind होना चाहिए next the custom authority for advanced ruling recently allowed the import of all the components of a solar projects at a concessional rate of 5% circumventing the basic custom duty imposition next ONGC signed MOU with Greenco to pursue opportunity in the renewal green hydrogen green ammonia and other derivatives of green hydrogen next है हिंदुस्तान power exchange हिंदुस्तान power exchange एफ एक्सिली रिसेंटली जो है third exchange regulator ने approved किया था और इसने functioning भी start कर दिया है तो हिंदुस्तान power exchange launched the day ahead market green day ahead market and real time market तो होब दोस्तो यह जो जुलाई 2022 का renew energy के बारे में जो अपडेट है आपको सही लगा होगा अगर आपको सही लगा होगा तो आप मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों को फारवर्ड करें फिर मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक यह थैंक्यू जय हिंद